जय हिंद दोस्तों, मैं विकास भारद्वाज एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत दिन बाद कुछ जानकारी आई है उस पर हम चर्चा करेंगे। चर्चा है clarification regarding calculation of vacancies of SIPF LDC quota in RPF RPSF। तो rpf rule 72 के तहत सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम होना था, जो कि विगत पिछले साल से अभी तक होल्ड पर है। उसके संबंध में यह लेटर आया है। यह एक संभावना व्यक्त करता है कि आने वाले समय में बहुत ही जल्द आपके लिए रूल 72 सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा सकता है। इस लेटर में यह क्लैरिफाई करने की कोशिश की गई है कि रूल 72 सब इंस्पेक्टर के लिए वैकेंसीज कैसे काउंट की जाएंगी। अपने पास विभाग में प्रमोशन के लिए दो रूल है, एक है रूल 70 और एक है रूल 72। तो रूल 70 जो है वो रेगुलर प्रमोशन है और रूल 72 के तहत जो है आप एग्ज़ाम दे करके एक नियत अवधि के बाद प्रमोशन पाते हैं। लेकिन रूल 70 में क्या है कि जैसे आप सीनियर होते हैं वैसे आपको नंबर मिलता है सीनियरिटी कम सुटेबिलिटी में। तो इस लेटर को पढ़ करके समझने का प्रयास करते हैं कि क्या यह लेटर कहना चाह रहा है और इस लेटर में कितनी प्रतिशत संभावना है कि आपके रूल 72 SIPF का LDC का एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। तो सबसे पहले जो लिखा हुआ जो कोटेड लाइन है उसे ही हम पढ़ लेते हैं, जिसमें कि कहता है It has been decided that the vacancies of promotion quota of sub inspector executive may be divided into the ratio of 50-50 to be filled up through selection for promotion under rule 70 and 72 respectively, subject to the condition that if only one post falls vacant, it should be filled by LDC. Simple अगर हम इसका मीनिंग निकालें तो ये कहा गया कि रूल 70 और 72 में अनुपात बांट दिया गया है प्रमोशन का, और वो अनुपात हो गया है 50 और 50 का। मतलब इसके कहने का एक ही सेंस निकलता है कि रूल 72 के तहत भी सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी होगी, क्योंकि रेशियो बांट दिया गया, 50% लोग 70 से प्रमोट होंगे और 50% लोग 72 के तहत प्रमोट होंगे। आगे ये कहता है कि अगर कंडीशन ऐसा होता है कि एक ही पोस्ट है तो फिफ्टी फिफ्टी नहीं होगा, वो LDC rule 72 के तहत भर्ती किया जाएगा या प्रमोट किया जाएगा उनको। और अगर फ्रैक्शन में भी वैकेंसी छूट जाता है, मान लीजिए कि सात वैकेंसीज थी, फिफ्टी फिफ्टी करेंगे तो three point five three point five ऐसा तो होगा नहीं, तो वहाँ क्या होगा, थ्री एंड फोर हो जाएगा। तीन सीटें सत्तर के तहत और चार सीटें जो है बहत्तर के तहत भर्ती की जाएंगी। Once the prescribe percentage are reached the post should be filled like go like come basis as per extant procedure. अब जैसे कि पूरा परसेंटेज भर जाएगा तो इसमें क्या होगा, like go like come basis पर आपको सेलेक्ट किया जाएगा, मतलब कोई जाएगा तो कोई आएगा, इस तरीके से जो है किया जाएगा और नेसेसरी एक्शन के लिए कहा दिया गया है। तो इस लेटर से समझ लेने के बाद बस इतना ही संभावना व्यक्त होता है कि आप फिर से जाग जाइए। जैसे कि मैंने आपको यह सूचित कर दिया कि रूल 72 SIPF का एग्ज़ाम होगा। डिपार्टमेंट ने इस लेटर के अनुसार यह क्लियर कर दिया है कि 50-50 प्रतिशत मतलब 50-50 रेशियोज़ के हिसाब से ही सिलेक्शन प्रमोशन में किया जाएगा 70 और 72 सब इंस्पेक्टर में। तो इसी आशा के साथ कि बहुत ही जल्द आपका रूल 72 SIPF का एग्ज़ाम कंडक्ट किया जा सकता है और आप तैयारी में लग जाइए और रेगुलर वीडियोस के लिए और पुराने वीडियोस के लिए इस चैनल पर बने रहिए। साथ ही साथ आप पूरे तरीके से रिवीजन और अपनी तैयारी को शुरू कर दीजिए ताकि आप इस एग्ज़ाम में सफल हो पाएँ। आशा करते हैं कि आपके लिए यह वीडियो लाभदायक सिद्ध हुआ होगा। अगर लाभदायक सिद्ध हुआ तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे अगर सब इंस्पेक्टर के एग्ज़ाम में आप अटेंड होने वाले हैं तो उसमें काफ़ी बेनिफिट हमारी तरफ से दिया जाएगा ताकि आप उस एग्ज़ाम में सेलेक्ट हो जाएं। And at last, thanks for watching this video.